अरमान है हमारे साथ पूरी डिटेल्स लेकर कि क्या कुछ हुआ है अर्निंग कॉल में और क्या कुछ शेयर होल्डर्स को कंपनी की तरफ से गया है कम्युनिकेशन, क्या लिखा है पत्र में। लव लेटर है हाँ ऐसा?
यस सर, बिल्कुल सर, शेयर जिन्होंने पढ़ा उनको तो यही लगा होगा सर।
ओह माय गॉड, क्या बात है। बताएं zomato के नहीं, सवाल मैंने कहाँ पूछा अभी।
जी सर।
<laughs> zomato के शेयर का भाव टोमेटो के पार कब निकलेगा?
<laughs> सर जिस हिसाब से जो अर्निंग्स कॉल और इनमें निकल के आया लगता है बहुत ही जल्द हो जाएगा सर।
क्या बात है, बताइए क्या क्या खास है?
यस सर। सर सबसे पहले जो अर्निंग्स कॉल में जो एक इंपॉर्टेंट हाईलाइट निकल के आई है, क्योंकि इस बिजनेस के लिए एक मंथली ट्रांजैक्टिंग यूजर्स MTU जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो वहाँ पर ये देते हुए दिखे हैं कि जो फूड डिलीवरी सेगमेंट का मंथली ट्रांजैक्टिंग यूजर्स जो बढ़कर आया है वो जो तेज़ी है वो जारी रहेगी। दूसरा अगर आप देखें adjusted EBITDA as a percentage of gross order value, मतलब आप जितना ऑर्डर हो रहा है उसके बेस उसके उस पर कितना एडजस्टेड इबिटा जो है वो कंपनी कमा रही है, वो धीरे धीरे इंप्रूव होकर अब 2.5% पर आता हुआ दिखा है। और कंपनी ने पहले ही भी अनुमान दिया था कि वो बढ़ के 5% के आसपास जो हो जाएगा, और वो अब उन्होंने कहा है कि अगर आप आने वाली कुछ तिमाहियों में वो होता हुआ दिखेंगे। और दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये भी अपडेट आता हुआ दिखा है कि ब्लिंकिट का जो एडजस्टेड इबिटा है वो कंपनी ने कहा है कि वो आने वाली चार तिमाहियों में वहां पर भी मुनाफे में लेके आ जाएंगे। और यही सेम चीज़ उन्होंने फूड डिलीवरी सेगमेंट के लिए भी की थी, पर उनको दो क्वार्टर में ही उन्होंने प्रॉफिट में आते हुए दिखे थे। तो मार्केट शायद एस्टिमेट ये भी लगा रहा हो कि यहाँ पर भी वो जिस हिसाब से अनुमान दे रहे हैं उससे कहीं पहले जो है अचीव कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एडजस्टेड इबिटा फूड सेगमेंट का भी देखें या फिर आप ब्लिंकिट का एडजस्टेड इबिटा का घाटा देखें किस तरीके से कम हो रहा है। लगातार Q1 FY twenty three में जो 326 करोड़ था, फिर Q3 FY twenty three में 227 करोड़ हो गया, फिर अभी Q1 में लगभग अगर आप देखें माइनस वन थर्टी थ्री करोड़ का जो है वो घाटा आता हुआ दिखा है ब्लिंकिट का एडजस्टेड इबिटा की अगर आप बात कर रहा हूं मैं, ब्लिंकिट का एडजस्टेड इबिटा वो एक एक और स्लाइड अब इसके बाद आएगी, वहां पर आपको क्लियरली दिखेगा कि एडजस्टेड इबिटा वो घाटा तेजी से जो है वो कम करते हुए जा रहे हैं। तो हो सकता है कि शायद चार तिमाही ना लगे, उससे पहले ही हो जाए। उसके साथ साथ एम्प्लॉय कॉस्ट यहाँ पर एक हमेशा पॉइंट रहता है, पर यहाँ पर उन्होंने कहा है अब एम्प्लॉय कॉस्ट जो है यहाँ पर अब सिर्फ एक इन्फ्लेशन के दर से ही बढ़ेगी, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मूव जो है वो employee cost as a percentage of revenue में या कॉस्ट में नहीं आने वाला है। अब ये वाली बात तो अर्निंग्स कॉल की हुई। अब अगर आप शेयर होल्डर्स में देखें, शेयर होल्डर्स लेटर में, तो वहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ लिख रखी है और उन्होंने बढ़िया तरीके से लिखा है कि कंपनी कम से कम दो साल तक 40% की वाई वाई एडजस्टेड रेवेन्यू में ग्रोथ कर रही है। उन्होंने कहा है कम से कम, एटलीस्ट वर्ड यूज करा है कि कम से कम हम दो साल तक तो ये देख ही रहे हैं कि 40% की ग्रोथ होगी। और ब्लिंकिट की स्पेसिफिकली बात करते हुए उन्होंने कहा है कि वहां पे हम जो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू है वहां पे 60% की ग्रोथ का अनुमान कर रहे हैं। तो ये सभी पैरामीटर्स पर जिस हिसाब से एडजस्टेड इबिटा आप अगर आप इनका फूड सेगमेंट का देखें तो किस हिसाब से टर्न अराउंड होता हुआ दिखा है। जो अगर आप देखें तीन तिमाही पहले वहां पर उनको दो करोड़ का प्रॉफिट था, वो अब एक सौ इक्यावन, एक सौ अस्सी करोड़ का प्रॉफिट आता हुआ दिखा है। तो ये सभी पैरामीटर पर यहाँ पर आउटलुक जो है वो काफ़ी बढ़िया दिख रहा है।
हम्म, तो ये है बड़ा डेवलपमेंट zomato में होता हुआ। एक तो अर्निंग्स कॉल काफ़ी मजबूत रहा है, दूसरा शेयर होल्डर्स को जो इन्होंने पत्र लिखा उसमें काफ़ी कुछ हाईलाइट्स आती हुई दिखी है और ऑपरेशनल परफॉर्मेंस और बेहतर होने की उम्मीद लेकर आप चल सकते हैं। एफ आई सारे बुलिश होते हुए दिख रहे हैं। सबसे बड़ा और बेहतरीन टारगेट, सबसे बेहतरीन एफ आई की तरफ से आता हुआ दिख रहा है सौ से 130, बड़ा अपग्रेड, तीस परसेंट का अपग्रेड।
सौ से एक सौ तीस बड़ा।
मुझे नहीं मालूम कि इस तिमाही में किसी भी एक भी स्टॉक में जेफरीज ने तीस परसेंट का अरमान किया है किसी ने?
एग्जैक्टली सर
नहीं सर, चेक कर।
नॉलेज में तो नहीं, एटलीस्ट इमीडिएटली नहीं तो पॉपअप हो जाता है, एकदम पता चलता था
हाँ ये सर।
हम्म पता चल जाता है।
कि तीस परसेंट का अपग्रेड बहुत बड़ा,
बड़ा माना जाता है। और ऑलरेडी उस स्टॉक में जो और भाग चुका है।
सर औसतन इन्होंने जिन्होंने भी बढ़ाया है औसतन चौबीस से पच्चीस परसेंट तो सभी ने बढ़ा दिया।
पच्चीस एक्चुअली के प्रॉफिटेबल लोगों को इस तिमाही में उम्मीद नहीं थी कि प्रॉफिटेबल हो जाएगा।
हम्म हम्म
और ब्लिंकिट का परफॉर्मेंस जो आ रहा है चालीस से पचास परसेंट की ग्रोथ, अस्सी हज़ार करोड़ का मार्केट कैप हो चुका है दीप, अस्सी हज़ार करोड़ का मार्केट, और वाइल्डली हेल्ड स्टॉक है।
अस्सी हज़ार करोड़। हम्म
ऐसा नहीं कि सबके पास है, जितना चाहो आप खरीदो जितना चाहो बेचो, full liquid without F N O,
हम्म हाँ हाँ ये भी है Without F N
without F N O. कमाल करेगा ये स्टॉक, किसी न किसी दिन आएगा इंडेक्स में।
आएगा।
मेरे को तो वही स्टॉक पसंद है जो फ्यूचर में इंडेक्स में आने वाले बने,
आप ऐसी स्टॉक अभी आइडेंटिफाई कर रहे हैं ना?
तभी मजा आए ना।
हाँ।
इंडेक्स में आने के बाद तो वेल रिसर्च लिक्विड सबको पता चल ही जाता है क्या है क्या नहीं, उससे पहले पता चले तो कहना ही क्या।